बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सतगुरु महाराज। अच्छा, नहीं थके। प्राणधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी एवं धर्म प्रेमी सज्जन वृंद, अभी अभी हमने आचार्य श्री सूर्य प्रताप जी के द्वारा उस परब्रह्म की पहचान के संदर्भ में कि वो परब्रह्म कैसा है, दुनिया में मान्यता कैसी है और वास्तविकता क्या है, इस विषय में सुना। क्योंकि हर बार ये जरूरी नहीं होता कि जो मान्यता है वही सच हो। कई बार हम अपने पूर्वजों से कोई कई बातें सुनते आ रहे होते हैं, लेकिन धीरे धीरे पता चलता है कि नहीं, वह तो गलत था। और कई बार ऐसा होता है कि पता चलने के बाद भी कि जो हम मानते आ रहे थे वो गलत था, इतना पता चल जाता है, उसके बाद भी एक जो कट्टरता होती है, मानसिक कट्टरता, मानसिक संकीर्णता, उसके कारण हम पुरानी सोच को या पुराने व्यवहार को नहीं बदल पाते। मन हमारा जानता है, हमारी अंतरात्मा जानती है कि सच क्या है, लेकिन स्वीकार करना हजम नहीं होता है कि कैसे स्वीकार कर लें भला, हम ये कैसे मान लें कि हम गलत थे। तो क्या सामने आ जाता है? अहम, जिसको कहते हैं ईगो अथवा अहंकार। इसलिए हम मान नहीं पाते, स्वीकार नहीं कर पाते। हाँ, पता चल रहा होता है कि सत्य क्या है। और अध्यात्म के मार्ग पर यदि आगे बढ़ना है किसी को भी, तो उस अहम को त्याग करके उस परब्रह्म के प्रति हृदय में प्रेम को धारण करना होगा। तो हमने ये तो जान लिया कि परमात्मा का स्वरूप निराकार नहीं है और न कि साकार है, जैसा हमारे मंदिरों में फोटो, मूर्ति अथवा किसी अन्य प्रकार की आकृति बनाई जाती है। अब अगला सवाल ये होता है कि चलो पता तो चल गया कि वो कैसा है, ये भी पता चल गया कि कैसा नहीं है। अब हमारा मन ये जानना चाहता है कि ये पता चलने के बाद कि वो है कैसा, अब उसको पाएं कैसे। अभी तो ज्ञान से पता है, जो ज्ञान में है उसको अनुभव में लाएं कैसे, क्योंकि बौद्धिक ज्ञान में और अनुभव में फर्क होता है। आपको मैं कह दूं, कि ये शक्कर है, इसमें मिठास है, मीठा होता है। आपको यदि कभी चखा ना गया हो आपसे तो पता ही नहीं चलेगा कि मिठास कैसा होता है। बिना पहचान के अथवा बिना अनुभव के परब्रह्म के स्वरूप की बात करना, जैसा कि आचार्य सूर्य प्रताप जी ने भी कहा कि उसका स्वरूप, उस परब्रह्म का स्वरूप शुद्ध साकार है और सबसे सुंदर है, वो सौंदर्य का निर्माता है। लेकिन ये तो हम अभी ज्ञान से समझ रहे हैं। अब अगला सवाल ये है, अब इसी को आगे बढ़ाते हुए, उसी प्रसंग को आगे बढ़ाते हुए कि अगला सवाल ये होता है कि वो जो सुंदर स्वरूप है तो कैसे? इसको सिर्फ ज्ञान से समझाना वैसा ही है जैसा मैं आपसे पूछूं कि घी का स्वाद कैसा होता है। घी का स्वाद कैसा होता है? मीठा नहीं, नमकीन नहीं, नमक भी नहीं होता है, खट्टा भी नहीं होता है, तीखा भी नहीं होता है, कड़वा भी नहीं होता, कसेला भी नहीं होता है। छह रस होते हैं ना, खट्टा, मीठा, तीखा, कड़वा, कसेला और नमकीन। लेकिन घी का स्वाद इन छह रसों में नहीं आता है। और ये भी नहीं कह सकते कि इन सबसे अलग फीका होता है, क्योंकि यदि फीका ही होता तो हम उसकी जगह पे पानी का प्रयोग कर लेते, उसमें कोई ना कोई स्वाद तो है। लेकिन ये छहों रस से अलग है। इसी तरह से अब जब ये बताया जाए कि नहीं ये छह रस नहीं है, फीका भी नहीं है, तो कैसे पता किया जाए कि घी का रस के घी का स्वाद कैसा है? तो आप चम्मच में लेंगे और कहेंगे कि चलो एक बार चख लो फिर पता चलेगा। अब मैं चख लूंगा तो मुझे पता चला कि घी का स्वाद कैसा है, लेकिन मैं किसी और को बताने जाऊं तो तब भी यही बताऊंगा कि तुम चख लो तो तुम्हें घी का स्वाद पता चलेगा। इसी तरह से वह जो परब्रह्म है, प्रेम शांति आनंद का सागर है, सौंदर्य का निर्माता है, लेकिन उसकी वास्तविकता को पूर्ण रूप से जानने के लिए, पूर्ण रूप से जानना मैं इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि ज्ञान दृष्टि से जानना पूर्ण जागृति नहीं होती है, पूर्ण पहचान नहीं होती है। हमारी विद्या बहन ने सबसे पहले प्रवचन में ही पहचान के विषय में बताया था कि अगर हम किसी की पहचान के विषय में बात करें तो हम नाम से पहचानते हैं, स्थान से पहचानते हैं, माता पिता के नाम से जानते हैं, क्या करता है उस पद से जानते हैं, लेकिन वो पूर्ण पहचान नहीं है। पूर्ण पहचान मतलब है दिल में उतर के देखना।
तो उस परब्रह्म को यदि जानना है पूर्ण रूप से तो सबसे पहले तो हमें उसके हृदय में उतारना पड़ेगा या उसको हृदय में उतारना पड़ेगा। दो उपाय हैं, या तो हम उसके हृदय में उतर जाएं या हमारे हृदय में उसको उतार लें। अब वो कैसे, ये कैसे संभव है? ऐसा तो नहीं कि पैरासीटामोल की गोली है, मुंह में रख लिया, पानी के साथ में गटक गए, पेट में उतर गया, ऐसे ही कोई उपाय तो नहीं है। नहीं। तो उसको पाने का उपाय इसी प्रकरण में आगे बताया कि कई दरवाजे खोजे कबीरे। दरवाजा मतलब मार्ग, उस परब्रह्म तक पहुंचने का जो मार्ग है उस मार्ग को खोजते हुए कबीर जी ने एक जगह नहीं अनेक जगह में खोजा। कबीर जी भारतीय संत परंपरा में सबसे ऊंची पहुंच रखने वाले माने जाते हैं। निजानंद दर्शन में भी परमधाम के 25 पक्षों को एक तरफ रख दिया जाए तो उसके अलावा सबसे ऊंचा पक्ष जिसको हम तिरासीवां पक्ष कहते हैं वो किसका है? कबीर जी का। तो कबीर जी ने दुनिया के सभी रास्तों को ढूंढा। ऐसे नहीं कि टॉर्च लेकर के ढूंढ रहे हैं या दिन में जा रहे हैं, अपने योग बल से, साधना के बल से। और चूंकि उनके अंदर अक्षर की पंच वासना है तो इसलिए उनको सामान्य जन के हिसाब से खोजने की आवश्यकता नहीं थी। उन्होंने अपनी दृष्टि से ये जाना, अपने विवेक दृष्टि से, ज्ञान दृष्टि से और प्रेम की दृष्टि से भी ये जाना, देखा कि दुनिया में बहुत सारे रास्ते हैं, कई दरवाजे खोजे कबीरे, वैकुंठ शून्य सब देखा। कि स्वर्ग का रास्ता क्या है उसको देख लिया, वैकुंठ को पाने का रास्ता क्या है उसको देख लिया, शून्य निराकार तक के रास्ते को देखा और कह दिया कि नहीं, उस परब्रह्म को पाने का रास्ता ऐसा नहीं है। स्वर्ग को पाना है, वैकुंठ को पाना है तो रास्ता कैसा है? श्रवण, कीर्तन, मनन, अर्चन, स्मरण, पाद सेवन, दास्य, साख्य, आत्मनिवेदन, जिनको हम नवधा भक्ति कहते हैं। ये नवधा भक्ति का मार्ग है स्वर्ग वैकुंठ को पाने का। इससे ऊपर यदि किसी को शून्य निराकार तक की पहुंच रखनी है तो उनके लिए मार्ग कौन सा है? योग का, साधना का, तपस्या का। और योग में भी कैसा? समाधि दो प्रकार की होती है, सबीज और निर्बीज समाधि, संप्रज्ञात और असंप्रज्ञात समाधि।
इन दोनों समाधियों के द्वारा हम स्वर्ग वैकुंठ से परे शून्य निराकार में पहुँच सकते हैं, शून्य निराकार में डूब सकते हैं। इसका आप में से कई लोग ये समझ रहे होंगे कि निराकार के लिए ध्यान साधना की क्या आवश्यकता है। ये बीच में जो खाली जगह दिख रही है जिसको हम स्पेस कहते हैं वो निराकार है, खुली आंख से दिख रही है, ऐसा नहीं। इस इस स्पेस में जो हम इन आंखों से देख पा रहे हैं, भले ही वो हमारे लिए निराकार है, लेकिन इसकी एक आकृति है, सूक्ष्म आकृति है। इसको समझना है तो प्रैक्टिकली जैसे आप स्कूल है, बाहर से धूप अंदर की तरफ यदि किसी एक जगह से थोड़ी किरणें आ रही हों तो वहां पर उन किरणों के बीच में धूल के बहुत सारे कण दिखाई पड़ते हैं, लेकिन वहीं जब हम बाहर आते हैं तो वो धूल के कण दिखाई नहीं पड़ते। क्यों? हमारी आंखें वही है, धूल के कण भी इस वायुमंडल में विचरण कर रहे हैं, सूर्य की किरण भी यही है, लेकिन दिखाई नहीं पड़ता है। क्यों? वातावरण का फर्क है ना। अलग अलग वातावरण में हमारी इंद्रियां अलग अलग तरह से कार्य करती है, तो हमारी सामान्य इंद्रिय के लिए ये भले ही निराकार है, लेकिन ये साकार है। जैसे आपको मैं पूछूं कि जल ये निराकार है कि साकार? जल निराकार है कि साकार? साकार है, हमें दिख रहा है। हाँ, इसकी निश्चित आकृति नहीं होती है। इस बोतल में डाल दिया तो ये स्क्वायर है, यदि पूरी तरह से गोल बोतल में डाल दिया जाए तो वो गोल हो जाएगी, किसी और बर्तन में रख दिया जाए तो उस बर्तन की आकृति ले लेगी। तो जल तो साकार है ना, साकार मतलब हम आंखों से देख रहे हैं। अब बताइए, इस वायुमंडल में जल है कि नहीं? वायुमंडल में जल है ना, साकार है फिर भी नहीं देख पा रहे हैं। अच्छा, इसमें यदि आप बर्फ डाल करके रख दें, इस पानी की बोतल के अंदर बर्फ रखें और थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, तो बाहर पानी की बूंदें दिखाई पड़ेंगी जो कि इसी वायुमंडल से होकर के आई हैं और इसमें चिपक गई हैं। इसका मतलब क्या है कि ये निराकार नहीं है। ये वायुमंडल हमारी आंखों के हिसाब से सूक्ष्म है लेकिन निराकार नहीं है। तो जो सबीज और निर्बीज समाधि की बात करते हैं उससे हम शून्य निराकार को पा सकते हैं। लेकिन पहले ही हमने आचार्य सूर्य प्रताप जी के द्वारा सुना कि वो परमात्मा तो शून्य और निराकार से भी परे है, वो शुद्ध साकार स्वरूप है। तो अब सवाल ये उठता है कि वो शून्य निराकार से परे है, स्वर्ग वैकुंठ से भी परे है, उसको पाने का मार्ग न नवधा भक्ति का है और न सबीज निर्बीज समाधि का, तो उसको पाने का मार्ग क्या है? तो इस चौपाई में क्या बताया?
कि कई दरवाजे खोजे कबीरे, वैकुंठ शून्य सब देखा, आखिर जाए के प्रेम पुकारिया। क्या पुकारा? प्रेम। कि उस परमात्मा को माने पाने का मार्ग क्या है? प्रेम। अब सवाल ये होता है कि प्रेम का मतलब, श्रवण भक्ति का मतलब हो गया हम बैठ करके सुन रहे हैं, परमात्मा की वाणी सुन रहे हैं, श्रवण हो गया। मनन, उसके विषय में जो सुना उस विषय में विचार कर रहे हैं तो वो हो गया मनन। ठीक है। कीर्तन मतलब क्या है? उसकी वाणी को, उसके गुणगान को हम यहां से गायन कर रहे हैं, वो हो गया कीर्तन। स्मरण मतलब उसको याद कर रहे हैं, ये तो समझ में आता है। सबीज समाधि और निर्बीज समाधि भी समा, समझ में आती है कि हम आंख बंद करके बैठे, शरीर भाव से ऊपर उठ गए, इंद्रियों के भाव से ऊपर उठे, अंतस्करण से ऊपर उठे, जीव अपनी शुद्ध अवस्था में है, वो समाधि की अवस्था इतने भी समझ में आती है। अब ये सवाल होता है कि फिर प्रेम का मार्ग कैसा है? प्रेम लक्षण भक्ति का मार्ग कैसा होना चाहिए? नवधा भक्ति भी नहीं है, सबीज निर्बीज समाधि भी नहीं है, सवाल तो है ना। तो प्रेम लक्षणा भक्ति में क्या होता है कि चाहे आप नवधा भक्ति कर रहे हैं, चाहे ध्यान समाधि लगा रहे हैं, दोनों के साथ जब प्रेम जुड़ जाता है तो वो बन गया प्रेम लक्षणा भक्ति। बहुत आसान है। ऐसा नहीं कि हम कोई नई चीज सिखा रहे हैं या कोई नया तरीका, नई पद्धति ला रहे हैं। जिन पद्धतियों का पूरी दुनिया पहले से अनुसरण करते आ रही थी, उनमें एक चीज डाल दी गई प्रेम, और उस प्रेम की आ जाने से क्या हो गया, आखिर जाए के प्रेम पुकारिया, तब जाए पाया अलेखा। वह अलेखा, अलेखा मतलब वह परब्रह्म जिसके गुणों के विषय में, जिसकी पहचान के विषय में आज तक किसी के द्वारा लिख पाना संभव नहीं था, उसको कहते हैं अलेखा। और उसको पाने का मार्ग बताया प्रेम। अब सवाल, जैसा कि मैंने पहले ही पूछा, प्रेम को कैसे अपने जीवन में लागू किया जाए कि उस परब्रह्म को पा सकें? नवधा भक्ति में प्रेम डाल के देखिए। श्रवण पहली भक्ति है ना, श्रवणम कीर्तनम विष्णु अर्चनम पाद सेवनम, है ना। श्रवण में प्रेम डाल दीजिए कि हम परब्रह्म की वाणी को प्रेम पूर्वक सुन रहे हैं। एक होता है कि चलो जागनी अभियान वालों ने बुला लिया है, नहीं जाएंगे तो पूछेंगे भाई आए क्यों नहीं, तो जाना पड़ेगा।
दूसरा कि हमारे यहां वो आते हैं तो उनके यहां भी हमें जाना चाहिए, तो इस तरह से भी कुछ लोग सुन रहे हैं। और कुछ ऐसे भी सुन रहे हैं कि हमारा ये मानव जीवन जो कि चौरासी के चक्र में घूम करके आने के बाद प्राप्त हुआ है, हम यदि उस परब्रह्म की पहचान कर लेंगे तो हमारा कल्याण होगा, उस भाव से सुन रहे हैं। अब उसमें एक प्रेम डाल दिया जाए तो श्रवण प्रेम के साथ सुनना, औपचारिकता के साथ नहीं। कीर्तन की एक है, गायन चल रहा है, गाना सामान्य रूप में, कलाकारी में गाना, राग में गाना, लेकिन जब कीर्तन में प्रेम जुड़ जाता है तो वो सिर्फ राग में नहीं, अनुराग में गाता है। राग और अनुराग में फर्क होता है। राग का महत्व ज्यादा है कि अनुराग का? जहां प्रेम हो, क्योंकि प्रेम जहां आ जाता है वहां न बुद्धिमत्ता देखी जाती है, न किसी की सत्ता देखी जाती है, न किसी का रूप देखा जाता है, न किसी का ज्ञान देखा जाता है। जहां प्रेम आया वहां केवल एक चीज रहती है, वो है समर्पण। सोचिए कि वह परब्रह्म जब ब्रजमंडल में कृष्ण जी के रूप में आया तो गोपियां कहती है कि तुझे नाचना है, और नाचने के लिए लालच किस चीज का देती है? छाछ का, मक्खन का। उसके घर में नहीं थी, उसके पिता नंद थे। पौराणिक मान्यता के अनुसार कहा जाता है कि जिनके यहां नौ लाख गाय हों उनको नंद माना जाता है। चलो नौ लाख ना सही, नौ गाय ही हो, लेकिन फिर भी उसके घर में तो दूध दही की कमी तो नहीं होगी। फिर किसी के लालच में आकर के वो क्यों नाचेगा? वो नाच रहा है क्यों? क्योंकि प्रेम है। हमारे जैसों को समझने के लिए एक सीधा उदाहरण, लैला मजनू का दृष्टांत हमने सुना होगा। लैला और मजनू में जो प्रेम था, लैला किसको कहते हैं पता है? उर्दू में लैल कहते हैं रात को। रात मतलब अंधेरा। लैला इतनी काली थी कि उस उसकी उपमा दी गई कि ये तो रात के समान काली है। लेकिन मजनू को जब उससे प्रेम हो गया तो उसकी जो दास्तां है वो आज तक याद की जाती है। आप लोगों ने बचपन में अलिफ लैला सीरियल देखा होगा, उसमें देखा होगा दोनों में कितना प्रेम था। हो सकता है कि सीरियल में, क्योंकि मैंने तो देखा नहीं, मैंने सिर्फ सुना है, हो सकता है कि सीरियल में अच्छे कलाकारों को लिया गया हो, लेकिन आप उनके इतिहास को पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि लैला को लैला कहा जाता था क्योंकि वो काली थी। तो उनमें जब प्रेम था तो उन्होंने रूप को नहीं देखा। ब्रजमंडल में गोपियों और कृष्ण जी में प्रेम था तो इस प्रतिष्ठा को नहीं देखा कि मैं परब्रह्म हूं।
उसने सिर्फ प्रेम को देखा। जिसके सत्य अंग के इच्छा मात्र से ऐसे करोड़ों ब्रह्मांड बनते हैं और मिटते हैं, वो एक घूंट भर छाछ के लिए, चम्मच भर मक्खन के लिए, कटोरे भर मक्खन के लिए क्यों नाचेगा? वो तो प्रेम के लिए नाच रहा था ना। तो इसी तरह से चाहे श्रवण हो, चाहे कीर्तन हो, चाहे मान लीजिए जैसे पाद सेवन है, चरणों की वंदना है। हम कई बार सुंदर साथ में भी अगर कट्टरता आ जाए तो हम कहते हैं कि हम तो नवधा भक्ति से ऊपर के हैं, फिर क्यों कहते हैं प्रथम लागू दो चरण को? चरणों की वंदना तो वहां भी हो रही है, वंदो सदगुरु को चरण को कहते हैं, वहां भी चरणों की वंदना हो रही है, लेकिन साथ में क्या जुड़ रहा है? प्रेम। इसलिए आगे कह रहे धनी ए न छुड़ाइयो खिन, लाख तली लाल एड़िया मेरे जीव के ही जीवन। जीव का जीवन कौन होता है? जिससे प्रेम हो। तो वहां प्रेम है, इसलिए चरणों की वंदना भी नवधा भक्ति से ऊपर बन रही है। तो इस तरह से नवधा भक्ति के नवों अंगों को समझ सकते हैं। इसी तरह जहां बात आई समाधि की, तो जहां बिना प्रेम के सबीज और निर्बीज समाधि लगाने वाले, संप्रज्ञात और निर असंप्रज्ञात समाधि में डूबने वाले निराकार शून्य तक पहुंच सकते हैं, शून्य निराकार के मंडल को पार नहीं कर सकते। वहीं जब परमात्मा के प्रति पहचान हो जाती है, उसके प्रति हृदय में प्रेम हो जाता है, तो प्रेममयी चितवनी के मार्ग से क्या होगा? अगली चौपाई में कहा कि भाई रे ब्रह्म ज्ञानी ब्रह्म सुपने में, महामती कहे यो पाइए। यो मतलब इस तरह, किस तरह? प्रेम के रास्ते में चल करके। तो जब हम प्रेम के रास्ते में चल करके प्रेममयी चितवनी, चितवनी किसको कहते हैं? चितवन मतलब नजर, चितवनी मतलब नजर से देखना, आत्मिक दृष्टि से देखना, प्रेम को हृदय में रख करके, तो क्या होगा? कहते हैं पार निकस के पूरन होइए। क्या हो जाता है कि हम स्वर्ग, वैकुंठ और निराकार से परे निकल करके स्वयं में पूर्ण बन जाते हैं, क्योंकि हमने उस पूर्ण ब्रह्म परब्रह्म की पहचान कर ली, उसको अपने हृदय में बसाया। इसको दार्शनिक भाषा में कहें तो एक सिद्धांत है, लौह अग्निवत सिद्धांत। लौह अग्निवत सिद्धांत मतलब लौह कहते हैं लोहा, लोखंड। लोहे को आग में डाल दिया जाए तो पांच मिनट, दस मिनट, आधे घंटे के बाद क्या होगा? उस लोहे में और आग में कोई अंतर नहीं रह जाता। इसी तरह से उस परब्रह्म को हम अपने जब हृदय में बसा लेते हैं तो हम में और उसमें कोई फर्क नहीं रह जाता। जैसा कि वाणी में बिल्कुल सरल हिंदुस्तानी भाषा में कह दिया, हम हक में हक हम में और हक बिना सब ख्वाब।
तो हम भी उस परब्रह्म को हृदय में बसा के, जैसा कि उपनिषदों का कथन है, उपनिषदकारों का कथन है, हमारे दार्शनिकों का कथन है, ब्रह्म विदो ब्रह्मेव भवति। तो उसी बात को यहाँ महामती जी कह रहे हैं, पार निकस के पूर्ण होइए तब फिर सब दृष्टि दिखाइए। जब हम पूर्ण ब्रह्म को अपने हृदय में बसा लेते हैं तो हमारी ज्ञान चक्षु, हमारी आत्मदृष्टि स्वर्ग वैकुंठ निराकार के परे पहुंचती है, जिसके विषय में कबीर जी ने संकेत किया कि चलते चलते पग थका, नगर रहा नौकोस, बीच में डेरा पड़ गया, कबीरा किसको देऊ दोष। कहते हैं जा घर में अबला बसे बहे किसके पूर? प्रेम के। तो जहां प्रेम का पूर बह रहा होगा, उस पूर में बहने के लिए तो प्रेम में डूबना पड़ेगा ना। जैसे मान लेते हैं कि वह परब्रह्म, एक उदाहरण के लिए कि परब्रह्म चुंबक है। चुंबक किसको अपने प्रति आकर्षित कर सकता है? या तो चुंबक को आकर्षित करेगा, या कम से कम लोहा तो बने, प्लास्टिक बने रहेंगे तो क्या होगा? उससे हम उसके प्रति नहीं खींच सकते। तो हमें स्वयं को प्रेममयी बनाना पड़ेगा। तब क्या होगा कि हमारी दृष्टि में सब कुछ समझ में आ जाएगा कि वह परब्रह्म है कैसा। पहले तो ज्ञान दृष्टि से समझ में आया था, अब वास्तविक दृष्टि से समझ में आ जाएगी। उसके लिए हृदय में प्रेम लाना होगा, प्रेम में चितवनी के मार्ग में डूबना होगा। जैसा कि हमारे ऋषियों ने कहा, समाधि निर्धुत मलस्य चेतसो निवेशितस्य आत्मनि यत् सुखम भवेत् न शक्यते वर्णयितुम गिरा स्वयं तद अंतःकरणेन गृह्यते। कहते हैं कि प्रेम को हृदय में बसा करके ध्यान दृष्टि से समाधिस्थ होकर उस परब्रह्म को पाने में जो आनंद है, उस आनंद को गिरा कहते हैं इस जिह्वा से। हमारी जीभ से उस आनंद का वर्णन नहीं हो सकता। स्वयं तदंतःकरणेन गृह्यते। हर व्यक्ति अपने अंतःकरण के द्वारा ही, अपने स्वयं के अनुभव के द्वारा ही उसको पा सकता है, जान सकता है। इसीलिए मैं हर बार ये कहता हूं कि अध्यात्म के मार्ग पर अपनी मंजिल स्वयं को तय करनी होती है। इस दुनिया में एक छलावा है, कैसा कि हम में से कईयों को कई बार लगता है कि हमारे जो गुरु हैं वो हम पर कृपा कर देंगे तो हमें उस परब्रह्म का साक्षात्कार करा देंगे, उसकी प्राप्ति करा देंगे, हमारे जीव को मुक्ति दिला देंगे। सोचिए, कृष्ण जी ने कभी यह दावा किया कि अर्जुन मैं तुम्हें मुक्ति दिला दूंगा? नहीं। कृष्ण जी ने यह कहा कि तू मेरी बात पे चलेगा अगर, या उस परब्रह्म की तरफ चलेगा तो मुक्ति का मार्ग पाने का अधिकारी बनेगा।
अन्यथा नहीं कहा कभी किसी ने। चाहे कितना भी बड़ा महापुरुष हुआ हो, तीर्थंकर, पैगंबर, अवतार, किसी ने भी स्वयं के द्वारा मुक्ति दिलाने की बात नहीं की। सबने यही कहा है कि उस परब्रह्म को प्राप्त कर लेंगे तो हम मुक्त हो सकते हैं। लेकिन दुनिया में अभी तो छलावा है कि हमारे गुरुजी फलाने हैं, इतने लेवल तक पहुंचे हैं, इतने स्तर तक पहुंचे हैं, वो हमें मुक्ति दिला देंगे। वास्तविकता ये नहीं है। वास्तविकता ये है कि हमें हमारी आध्यात्मिक मंजिल में स्वयं को आगे बढ़ना होगा। चाहे कोई भी व्यक्ति हो, मैं चाहूं कि आपके बदले ध्यान कर लूंगा, आपको इसका फल मिल जाए, संभव नहीं है। आप चाहें कि हम सब मिल करके इकट्ठे प्रार्थना करेंगे कि फलाने व्यक्ति का ध्यान लग जाए, नहीं, ये संभव नहीं है। हाँ, आप सबके प्रयास से माहौल ऐसा बन सकता है, हम सब मिलकर के माहौल ऐसा बना सकते हैं कि सभी उस परब्रह्म की पहचान करें, प्रेममयी ध्यान करें, चितवनी करें, तो सब इकट्ठा होकर के ऐसा माहौल बनाएं और ध्यान समाधि के मार्ग पर चले, प्रेम लक्षणा भक्ति के मार्ग पर चले, ये तो संभव है, लेकिन कोई किसी के बदले नहीं कर सकता। तो हमें स्वयं को ही अपने अंतःकरण के माध्यम से, अपने अंतःकरण को उस परब्रह्म के प्रति लगा करके, मन चित्त बुद्धि अहंकार में प्रेम बसा करके, हमारे चित्त को परब्रह्म की तरफ लगा करके ही उसे प्राप्त किया जा सकता है, अन्यथा ऐसा कोई दूसरा मार्ग नहीं है। कहते हैं ना, न अन्य पंथा विद्यते अनाया, इसके अलावा और कोई दूसरा मार्ग ही नहीं है। यदि कोई कहता है कि बिना हृदय में प्रेम लाए, बिना प्रेममयी चितवनी के, बिना ध्यान के, किसी और तरीके से मैं परब्रह्म की प्राप्ति करा सकता हूं, इस मंत्र के द्वारा, इस तंत्र के द्वारा, इस प्रकार की जप के द्वारा, तो समझ लीजिए कि वो झूठ बोल रहा है। किसी ऋषि मुनि ने, वेद दर्शन उपनिषद, किसी ने भी ऐसा नहीं कहा। वेद क्या कहते हैं? वेद में, अथर्व वेद में एक मंत्र आता है, इमाम खनाम योसधिम वीरुधाम बलवत्तमाम यया सपत्नीम बाधते यया सविंद्यते पतिम। जैसे एक पतिव्रता स्त्री अपने पति को जिस तरह से प्रेम पूर्वक रिझाती है, प्रसन्न करती है, इसी तरह से इस ब्रह्मज्ञान रूपी औषधि को प्राप्त करके, इस ब्रह्मज्ञान रूपी औषधि से स्वयं को तैयार करके मैं उस परब्रह्म को आत्मा के पति के रूप में वर्ण करूं और उसको रिझाऊं। तो क्या कहा इसमें कि एक पतिव्रता स्त्री जैसे रिझाती है, प्रेम पूर्वक रिझाना है। गीता में कृष्ण जी ने क्या कहा? पुरुषः स परः पार्थ भक्त्या लभ्या तो अनन्या की। हे अर्जुन, उस परब्रह्म को पाना है तो अनन्य परा प्रेम लक्षणा भक्ति के द्वारा पाया जा सकता है। बाइबल में स्पष्ट रूप से कहा कि the God your Lord is only one, कि हे वो जो परमात्मा है, जो सबका स्वामी है, वो केवल एक है और उसको पाना है तो तुम कैसे पा सकते हो? The God is love and love is God, कि वो परमात्मा प्रेम का स्वरूप है और प्रेम ही परमात्मा का स्वरूप है। उसको पाना है तो बाइबल में एक लाइन आती है कि यदि तुम परब्रह्म को पाना चाहते हो तो तुम्हें सिर्फ शरीर से नहीं, मन से, चित्त से और बुद्धि से, इन तीनों में प्रेम भर करके उसको पाना होगा। तो आप किसी भी धर्म ग्रंथ को उठा के देख लीजिए, चाहे किसी भी महापुरुष की बात को उठा करके देख लीजिए, नानक जी क्या कहते हैं, जिन प्रेम किया ही तिन ही प्रभु पायो। जिसने प्रेम किया वही प्रभु को पा सकता है। तो इसके अलावा और कोई उपाय नहीं है। यदि कोई कहता है कि नहीं इसके अलावा कोई उपाय है तो समझ लीजिए कि वो झूठ है और वो धर्म के सिद्धांत के विरोध है। बस इतना ही कहते हुए मैं अपने वाणी को यहीं विराम देता हूं। सब मिलकर के चौपाई दोहराएंगे। कई दरवाजे खोजे कबीरे, वैकुंठ शून्य सब देखा, आखिर जाए के प्रेम पुकारिया, तब जाए पाया अलेखा।